Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं Handball खेल की measurement rules एंड उसकी कप ट्रॉफी अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question पर आधारित हैं एंड चैप्टर वाइज यहाँ पे प्रैक्टिस भी कराया गया है, इसलिए आप पूरे मन से मेरे चैनल पे जुड़ जाइए। सभी टॉपिक में कवर की हूँ थ्योरेटिकल एंड एमसीक्यूज के रूप में। एंड दोस्तों सभी एग्जाम्स एक दो महीने के अंतर पर ही रहेंगे, जैसे केवीएस एग्जाम वैकेंसी आ ही गया है, यूपीटीजीटी आपने भरा ही है, एलटी एग्जाम का वैकेंसी भी आने वाला है। तो दोस्तों डेली बेसिस पे आप पढ़ेंगे तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, क्योंकि आज के दौर में इतना बड़ा कंपटीशन है, लोगों की भीड़ इतनी है, उसमें से आपको निकलना है। तो इसके लिए आपको रोज डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन करना होगा। आपने एक दिन पढ़ लिया, चार दिन नहीं पढ़ेंगे तो ऐसे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप डेली बेसिस पे डेडिकेशन के साथ अपने को समय दीजिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है, Handball को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो Handball को पहले Olympic handball, court handball, European handball, इन सभी नामों से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल Handball फेडरेशन की स्थापना कब हुई? तो इंटरनेशनल Handball फेडरेशन की स्थापना 1946 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर लोसान बसेल स्विट्जरलैंड है। नेक्स्ट है दोस्तों, Handball को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो Handball को ओलंपिक में 1936 बर्लिन ओलंपिक में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, Handball को एशियाड में कब शामिल किया गया? तो Handball को एशियाड में 1982 नई दिल्ली में शामिल किया गया। जैसा कि दोस्तों एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शुरू हुआ था और दूसरी बार नई दिल्ली में कब हुआ था भारत में? तो उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में। ये भी क्वेश्चन आपको पूछता है कि एशियाई खेल दूस-, दूसरी बार भारत में कब आयोजित हुआ था? तो उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में। एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चन निकाल, निकालना सीखिए दोस्तों, जिससे आपको प्रिपरेशन एक अच्छे लेवल का हो सके। कैसा भी क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे आप उसका आंसर दे सके। नेक्स्ट दोस्तों, Handball के मैदान की लंबाई कितनी होती है? तो Handball के मैदान की लंबाई 40 मीटर होती है। नेक्स्ट दोस्तों, Handball के मैदान की चौड़ाई कितनी होती है? तो Handball के मैदान की चौड़ाई 20 मीटर होती है। यानी कि Handball की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? 40 गुणे बीस मीटर। नेक्स्ट है, गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है Handball की? तो गोल पोस्ट की Handball की चौड़ाई होती है तीन मीटर। नेक्स्ट है, Handball के गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो दो मीटर। ऊंचाई कितनी होती है? दो मीटर। यानी कि हैंड Handball के गोल पोस्ट की चौड़ाई तीन मीटर, ऊंचाई दो मीटर, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, Handball में पेनाल्टी लाइन से गोल पोस्ट की दूरी कितनी होती है? तो सात मीटर। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, जैसे कि हॉकी में गोल पोस्ट की जो गोल पोस्ट से पेनाल्टी स्पॉट की जो दूरी है वो सात गज है और यहाँ पे ये सात मीटर है। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए Handball की बॉल का भार कितना होता है? तो दोस्तों पुरुषों के लिए भार होता है 425 से 475 ग्राम। नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए Handball का भार कितना होता है? तो महिलाओं के लिए होता है 325 से 400 ग्राम। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए Handball की बॉल की परिधि कितनी होती है? तो अंठावन से 60 सेंटीमीटर पुरुषों के लिए Handball की परिधि होती है। नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए Handball की बॉल की परिधि कितनी होती है? तो चौवन से छप्पन। पुरुषों की परिधि अंठावन से साठ एंड महिलाओं की बॉल की परिधि चौवन से छप्पन। नेक्स्ट है, Handball में कितने खिलाड़ियों को स्थानापन्न किया जा सकता है? तो ओनली दो खिलाड़ियों को स्थानापन्न किया जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि Handball में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कुल इसमें बारह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, Handball में कुल कितने निर्णायक होते हैं? तो इसमें चार निर्णायक होते हैं Handball में। कौन कौन से चार? दो रेफरी होते हैं, एक स्कोरर, एक टाइम कीपर। इस प्रकार दोस्तों खिलाड़ियों की संख्या बारह होते हैं, बट अब इसमें चौदह खिलाड़ी हो गए हैं संख्या इसकी, जिसमें से सात खेलते हैं मैदान में और सात अतिरिक्त खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, I H F का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे I H F का पूरा नाम हो जाएगा इंटरनेशनल Handball फेडरेशन, क्योंकि दोस्तों I H F international hockey federation को भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, Handball के मैच में कुल कितने खिलाड़ी मैदान में रहते हैं? तो मैदान में सात खिलाड़ी रहते हैं, जैसे कि kabaddi, water polo and handball, इन तीनों में सात सात खिलाड़ी खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Handball के मैच की अवधि कितनी, कितने समय की होती है? तो इसमें 60 मिनट का खेल होता है दोस्तों, तीस तीस मिनट का दो पारी में और मध्यांतर 10 मिनट का। नेक्स्ट है, Handball match की अवधि के बीच में मध्यांतर कितने समय का रखा जाता है? तो 10 मिनट का। नेक्स्ट है, Handball का मैच टाई हो जाए तो एक्स्ट्रा टाइम की क्या स्थिति रहती है? तो पाँच पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है। नेक्स्ट है, टाई होने के पश्चात एक्स्ट्रा टाइम पाँच पाँच मिनट के अवधि के मध्य कितना अंतराल रखा जाता है? तो इसमें कोई अंतराल नहीं रखा जाता। नेक्स्ट है, पाँच पाँच मिनट के प्रथम एक्स्ट्रा टाइम देने के पश्चात भी टाई रहे तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय क्या होगा दोस्तों? दोबारा से पाँच पाँच मिनट का खेल होगा। नेक्स्ट है, एक टीम एक हाफ में कितने टाइम आउट ले सकती है? तो एक टीम एक हाफ में कितने टाइम ले सकती है? एक मिनट का। यानी कि प्रत्येक टीम प्रत्येक हाफ में एक टाइम आउट एक मिनट का लेती है। नेक्स्ट है, आईएचएफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आईएचएफ यानी कि इंटरनेशनल Handball फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बेसेल स्विट्जरलैंड, बेसेल स्विट्जरलैंड में है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और अभी Handball के एक दो वीडियोज आएंगे, दो तीन वीडियोज, वो नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों। और डेली बेसिस से मेरा वीडियो मॉर्निंग में रहेगा और डेली बेसिस पर आप मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।